हेलो वन, उत्तर प्रदेश की सभी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले छात्र, चाहे वो पीसीएस के हों या फिर अदर एग्जाम यूपी ट्रिपल एससी के हों या फिर अन्य एग्जाम, यूपी से संबंधित काफ़ी सारे क्वेश्चन विभिन्न प्रकार के एग्जाम में पूछे जाते हैं। इस दृष्टिकोण से कई क्वेश्चन आपको वन लाइनर संदर्भ में पूछे जाते हैं, जो एक तरीके से कहा जाता है फैक्चुअल होते हैं, और कुछ ऐसे होते हैं जो कॉन्सेप्चुअल होते हैं। लेकिन कई बार होता है जो फैक्चुअल क्वेश्चन होते हैं उनको पढ़ने में और उनको याद करने में कई तरीके की समस्याएं आती हैं, और ये समस्याएं को किस तरीके से आप हल कर सकते हैं, कितनी आसानी से आप इन्हें याद कर सकते हैं, यूपी से आने वाले सभी प्रश्नों को आप कितने अच्छे से यहाँ पर जाकर हल करके आ सकते हैं, और इसके साथ साथ एक कॉन्फिडेंस जो बिल्डअप होगा, वो सारी जो चीज़ें होंगी इस वीडियो सीरीज़ के माध्यम से मैं आपको यहाँ पर दिलाने की कोशिश करूँगा। एक ऐसे नॉलेजेबल आपको गेन कराने की कोशिश करूँगा जो ना तो आप कभी भूलने वाले हैं और साथ ही साथ आपके करियर को लेकर, एग्जाम्स को लेकर वहाँ पर यह डिफाइनिंग होगा। तो ये जो वीडियो सीरीज़ हम यहाँ पे शुरू करने जा रहे हैं, उत्तर प्रदेश को लेकर एक One Liner Special सीरीज़ रहेगी, जो कि हम पढ़ेंगे MAP STUDY के थ्रू, अर्थात कि यूपी के मैप के थ्रू हम यूपी से रिलेटेड सभी जानकारियों को यहाँ पर पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो आप भी यहाँ पर जो भी अध्ययन करेंगे इनकी प्रैक्टिस आप अपने स्तर पे घर पे ज़रूर करें। इसके लिए यहाँ पर यूपी का एक मैप ज़रूर निकाल लीजिए, उसके आपको जो ब्लैंक मैप आते हैं वो आप ले लीजिएगा, और जो सारी चीज़ें हम यहाँ पर पढ़ने जा रहे हैं उनकी भी जो आप प्रैक्टिस होगी घर पर, यहाँ पर इन्हीं सारी चीज़ों को आप भी मैप के थ्रू बनाकर पढ़ें। ये बहुत बेनिफिशियल है, बहुत ज़्यादा इसके फ़ायदे यहाँ पर होते हैं, प्रैक्टिकली है, इसलिए यहाँ पर मैं बता रहा हूँ, ये प्रैक्टिकली अप्रूव्ड है यहाँ पर कि जो मैं बता रहा हूँ उससे आप बहुत सारा यहाँ पर बेनिफिट होगा। इसी कड़ी में आज का जो विषय वस्तु है, हम हर एक वीडियो सीरीज़ में ऐसे तीन से चार टॉपिक लेंगे, अर्थात तीन चार टॉपिक से रिलेटेड जो फैक्चुअल नॉलेज है उसको यहाँ पर करने की कोशिश करेंगे, पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर आज की वीडियो सीरीज़ में भी हमने यहाँ पे तीन टॉपिक लिए हैं और इन तीन टॉपिक का ही हम यहाँ पर विश्लेषण करेंगे, विश्लेषण करेंगे, देखेंगे और फैक्चुअल जानकारी भी हासिल करेंगे। तो आप सभी तैयार हैं? देखिए यहाँ पर मैं आपको एक जो भी सारी नॉलेज देने जा रहा हूँ, एक फैक्चुअल नॉलेज है, पीडीएफ के थ्रू हमने यहाँ पर इसे बनाया हुआ है और इसी के थ्रू हम यहाँ पर आपको सारी चीज़ें यहाँ पर बताएंगे। सबसे पहले आइए यहाँ पर आज जो तीन टॉपिक है, एक तो है यूपी से रिलेटेड कुछ पॉलिटिकल स्तर पे, जिनमें हमें ये देखना है कि यूपी से कौन-कौन से कितने पीएम हैं हो चुके हैं और किन-किन क्षेत्र से यहाँ पर ये आए हैं। तो यहाँ पर देखिए ये जो नॉलेज है बेसिकली फैक्चुअल है, और फैक्चुअल है अगर हम इसको मैप में देख लें तो बहुत अच्छे से हमें याद हो सकता है। देखिए अब तक जो टोटल पीएम है भारत यूपी से निकले पीएम है वो आपको नौ प्रधानमंत्री हैं जो यूपी से संबंधित हैं, नौ प्रधानमंत्री जो यूपी से संबंधित हैं। चुनाव के माध्यम से इस चुनावी क्षेत्र में यूपी के आपको चुनावी क्षेत्र को चुना उनके द्वारा और उन्होंने वहां से जीत हासिल करके प्रधानमंत्री पद को प्राप्त किया। अब ऐसे अगर हम देखें तो ये कहाँ कहाँ से आए हुए हैं, किस किस क्षेत्र से ये चुने गए हैं, बस यही नॉलेज आपको ध्यान में रखनी है। जैसे कि चौधरी चरण सिंह 28 जुलाई उन्नीस सौ उन्यासी से 14 फरवरी 1980 तक भारत के प्रधानमंत्री रहे और ये किस जिले से आते हैं? बागपत से इन्होंने जीता था और प्रधानमंत्री के पद पर यहाँ पर पहुंचे थे। इसके अतिरिक्त अगर हम देखें तो राजीव गांधी हैं जो 31 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी से 2 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी तक भारत के प्रधानमंत्री रहे और यहाँ पर देखें तो ये आपको अमेठी से यहाँ पर जीत कर आए। इंदिरा गांधी जी को ले लीजिए, ये आपको दो सितंबर सॉरी दो दिसंबर उन्नीस सौ नवासी से 10 नवंबर 1990 तक के सॉरी इंदिरा गांधी जी यहाँ पर 2 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी से 10 नवंबर 1990 के बीच यहाँ पर देखा जाए तो आपको रायबरेली के क्षेत्र से जीत कर आते हैं। इसी तरह आपको वीपी सिंह हैं जो आपको 2 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी से 10 नवंबर 1990 फतेहपुर जिले से आते हैं। तो देखिए जिले वाइज हमें जो ध्यान रखना है कौन किस जिले से आया है। तो चौधरी चरण सिंह बागपत जिले से चुन के आए, राजीव गांधी अमेठी से जीत कर आए, इंदिरा गांधी रायबरेली से जीत कर आती हैं, वीपी सिंह जो हैं फतेहपुर से जीत के आते हैं। इसी तरीके से पंडित जवाहरलाल नेहरू जो हैं वो फूलपुर से जीत के आए। और यहाँ पर देखिए तो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ चौंसठ तक भारत के जो प्रधान प्रधानमंत्री रहे पंडित जवाहरलाल नेहरू, वो यूपी के एक जिले यू फूलपुर से यहाँ पर जीत कर आते हैं। तो काफ़ी बड़ी जो शख्सियत हैं, आप देख सकते काफ़ी बड़े बड़े नामी गिरामी जो प्रधानमंत्री हैं, चाहे वो इंदिरा गांधी हों, जवाहरलाल नेहरू हों, इंदिरा आपको राजीव गांधी हों, तो यहाँ पर बड़े बड़े नाम वीपी सिंह को आप ले लीजिए। अब इधर देखते हैं तो अटल बिहारी वाजपेयी हैं, नरेंद्र मोदी हैं, चंद्रशेखर हैं और लाल बहादुर शास्त्री। हमारे सबसे अच्छे प्रधानमंत्रियों की जो सूची है उन सूचियों में ये सारे के सारे आपके यूपी से चुनकर यहाँ पर प्रधानमंत्री पद को इन्होंने प्राप्त किया है। इसके बाद अगर हम देखें तो लाल बहादुर शास्त्री हैं। लाल बहादुर शास्त्री हमारे दो द्वितीय प्रधानमंत्री थे, जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु के पश्चात ये बनते हैं। तो यहाँ पर देखिए तो इन्होंने 9 जून उन्नीस सौ चौंसठ से 11 फरवरी उन्नीस सौ छियासठ तक हमारे प्रधानमंत्री हैं और कहाँ से जीत कर पहुंचे तो प्रयागराज से ये जीत कर यहाँ पर भारतीय प्रधानमंत्री बनते हैं। इसी तरीके से बलिया से यहाँ पर चंद्रशेखर जीत कर जाते हैं और 10 नवंबर 1990 से 21 जून उन्नीस सौ इक्यानवे तक प्रधानमंत्री का पद यहाँ पर धारण करते हैं। इसके बाद अगर देखें तो लखनऊ से यहाँ पर अटल बिहारी वाजपेयी जीत कर जाते हैं। आपको 16 मई उन्नीस सौ छियानवे से 1 जून उन्नीस सौ छियानवे और 19 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे से 22 मई 2004 तक भारतीय प्रधानमंत्री का पद इन्होंने धारण किया। और एट द लास्ट लेटेस्ट हमारे प्रधानमंत्री जो हैं नरेंद्र मोदी, वो भी यहाँ पर वाराणसी से जीत कर पहुंचे हैं। और वाराणसी से यहाँ पर देखें 2014 से 19 और अभी वर्तमान में जो कार्यकाल चल रहा है 19 से लेकर 2024 तक का कार्यकाल जो है उसके दोनों ही कार्यकालों को यहाँ पर वाराणसी से इन्होंने जीत हासिल की है। तो इस तरीके से देखा जाए तो मैप के थ्रू आप चीज़ों को याद रख सकते हैं। अगर आपको बात करनी हो तो मूल रूप से देखिए तो यहाँ पर गांधी जो परिवार है दोनों खासकर इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, आपको रायबरेली और अमेठी ध्यान रखना है। आपको दो यहाँ पर देखिए तो प्रयागराज फूलपुर से के क्षेत्र में है तो फूलपुर से पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं, लाल बहादुर शास्त्री प्रयागराज से हैं, वाराणसी से नरेंद्र मोदी हैं, लखनऊ से अटल बिहारी वाजपेयी हैं, ये नाम आपको याद रहते हैं। कुछ नाम है जो शायद आपको याद ना रहें, जैसे कि चौधरी चरण सिंह हैं, बागपत से इनको ध्यान रखना है, वीपी सिंह हैं, फतेहपुर से ध्यान रखना है, और साथ ही साथ यहाँ पर आपको लाल बहादुर शास्त्री का प्रयागराज, चंद्रशेखर जी का आपका बलिया है। तो ये आपके ज़्यादातर जो प्रधानमंत्री हैं वो आपके यूपी से यहाँ पर होकर सेलेक्ट होकर गए हैं। और यहाँ पर देखें तो जैसे बागपत है, बागपत जो होता है इसके एक पीछे एक कहानी भी है कि युधिष्ठिर ने दुर्योधन से पांच गांव दान में मांगे थे जब उनको पूरा राज्यपाट जो होता है हार गए थे वहाँ पर, तो उसके संदर्भ में वहाँ पर अपने जीवन यापन के संदर्भ में पांच गांव यहाँ पे मांगे थे और पांच गांव में एक गांव आपका बागपत भी था जिसे वो त्यागप्रस्थ कहते थे। इसके अलावा जो पांच गाँव हैं वो पहला था इंद्रप्रस्थ दिल्ली, पानप्रस्थ पानीपत, सोनप्रस्थ सोनीपत, तिलप्रस्थ तिलपत और त्यागप्रस्थ आपका बागपत। तो ये पांच जो गांव हैं आपके ये मांगे गए थे, जिसमें से बागपत आपका यूपी में पड़ता है। तो ये एक चीज हमने यहाँ पर देख ली पहले जानकारी के थ्रू तो अब तक के भारतीय प्रधानमंत्रियों की सूची का हमने यहाँ पर अध्ययन किया। दूसरी जो चीज़ यहाँ पर हमें अध्ययन करनी है वो है उत्तर प्रदेश के जो नामकरण हुए हैं, कौन-कौन से जिले किन किन के नामों पर पड़े हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो उनका यहाँ पर हम अध्ययन कर लेते हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर लेते हैं आपको, सबसे पहला देखिए आपको मुजफ्फरनगर जो है वो सर, सरदार सैयद मुजफ्फर खान के द्वारा इसे बनाया गया था 1633 में और उसी के नाम पर आपको मुजफ्फरनगर का नाम पड़ा। तो इनका सरदार सैयद मुजफ्फर खान नाम ध्यान रखना है, इनके नाम पर मुजफ्फरनगर का नाम मुजफ्फरनगर पड़ा है। इसी तरीके से देखा जाए तो इसके नीचे अगर आपको दूसरा जिला देखिए, यहाँ पर एक आता है आपको गाजियाबाद है। गाजियाबाद जिले की जो स्थापना हुई थी यहाँ पर देखें तो 1740 में की गई थी और गाजीउद्दीन नगर के नाम से इसे जाना जाता था। उसके बाद 1864 में इसे जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी आ गई, सारे रेलवे प्रचालित इत्यादि संबंधित क्रियाविधियां प्रारंभ हो गई, तो इन्होंने इसके नाम को शॉर्ट कर दिया और नाम रख दिया इसका गाजियाबाद। गाजियाबाद का अगर हम स्थिति देखें तो यहाँ पर आपको बॉर्डर पे लगता है यू दिल्ली एनसीआर में आता है, इसलिए कई बार इसे जो होता है गेटवे ऑफ यूपी के नाम से भी जाना जाता है। तो गेटवे ऑफ यूपी का जो नाम दिया जाता है वो गाजियाबाद को यहाँ पर दिया जाता है, तो यहाँ पर इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। इसी के साथ साथ यहीं पर गाजियाबाद में एक आपको क्षेत्र आता है साहिबाबाद। साहिबाबाद गाजियाबाद का वो क्षेत्र है जिसमें सभी प्रकार की जो औद्योगिक इकाइयां हैं वहां पर आपकी उससे संबंधित परियोजनाएं हैं वो संचालित होती हैं आपके गाजियाबाद में, पर्टिकुलर क्षेत्र में साहिबाबाद में। तो यहाँ पर इस चीज़ को ध्यान रखना, ये मैप ध्यान रखिए। गाजियाबाद को यहाँ पर गाजीउद्दीन नगर सत्रह चालीस में स्थापित, सत्रह अठारह चौंसठ में नाम परिवर्तन हुआ और साहिबाबाद इसका एक औद्योगिक क्षेत्र इकाई है। इसके बाद मुरादाबाद को देखें तो मुरादाबाद का जो नाम पड़ा है वो मुगल सम्राट शाहजहां के जो पुत्र थे मुराद, उनके नाम पर इसका नाम, इस जिले का नाम मुरादाबाद रखा गया है और इसकी जो स्थापना हुई थी शाहजहां के द्वारा यहाँ पे 1600 में इसे स्थापित किया गया। इसके अलावा देखें तो यहाँ पर अलीगढ़ जो है लोधी वंश के द्वारा इसे स्थापित किया गया। आ, इसके बाद अगर देखें तो फिरोजाबाद है, यहाँ पर फिरोजाबाद देखा जाए तो आपको फर्रुखसियर के द्वारा, सॉरी सिकोहाबाद जो है वो मोहम्मद माह दारा शिकोह के द्वारा इसे स्थापित किया गया, जो कि आपका इसी शहर में यहाँ पर पड़ता है फिरोजाबाद की सिटी के संदर्भ में। इसी तरह फरुखाबाद जो है वो फरुखशियर के नाम पर पड़ा है। फरुखाबाद का नाम 1714 में इसे स्थापित किया गया। स्थापित किया था नवाब मोहम्मद खान बंगश के द्वारा इसे स्थापित किया गया। देखिए यहाँ पे जो ये मूल रूप से आपके हिस्ट्री से रिलेटेड नॉलेज हैं, आपके जो ज़िले हैं उनका नाम किस पर पड़ा हुआ है, कई बार ये चीज़ें शायद आपको पता नहीं होती हैं। हो सकता है इन्हीं में से कुछ ज़िलों से आप खुद संबंधित हों और हो सकता है इसके बारे में आपको जानकारी हो भी और कई लोगों को ना भी हो। तो इन्हें क्या करना है, हमें याद रखना है। कई बार इस तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। अब इसके बाद देखा जाए तो यहाँ पर फरुखाबाद हो गया। शाहजहांपुर के बारे में देख लीजिए। शाहजहांपुर जो है वो सोलह में इसे शाहजहां के नाम पर इसे रखा गया। शाहजहांपुर सोलह में स्थापना की गई। इसके अलावा रामप्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खां और रोशन सिंह का जन्म भी आपका यहाँ पर शाहजहांपुर में हुआ है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर आते हैं आपको अयोध्या में। वर्तमान नाम है, पहले इसका नाम फैजाबाद था, 10 नवंबर 2018 को इसका नाम चेंज कर दिया गया है। यहाँ पर देखिए इनका जो नाम है भगवान राम का जन्मस्थली है अयोध्या, और जो अयोध्या अर्थात फैजाबाद की जो सिटी है इसकी जो स्थापना की गई 1730 में शहादत अल सादत अली खां के द्वारा यहाँ पे 1730 में की गई थी। समझ में आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर आपको फैजाबाद से रिलेटेड ये जानकारी हो गई। इसके बाद देखें तो अकबरपुर है यहीं पर आपका पास ही में। अकबरपुर जो है यहाँ पर उन्नीस सौ पंचानवे में इसे आ, आ, बनाया गया था, और जो बनाया गया था वो मायावती जो उस समय प्रशासन में थी, सीएम थी, उनके द्वारा अकबरपुर एक नए जिले का यहाँ पर आ, गठन किया गया था, स्थापित किया गया। इसी तरीके सुल्तानपुर जो है वो मजरूह सुल्तानपुरी के नाम पर यहाँ पर सुल्तानपुर का नाम इसको रखा गया है। फतेहपुर की बात करें तो यहाँ पे गणेश शंकर विद्यार्थी का जन्म क्षेत्र यहाँ पर इसे इसको देख सकते हैं आप। प्रयागराज के बारे में भी कई सारी जानकारी यहाँ पर है, जैसे कि मुगल सम्राट पंद्रह में जो अकबर थे उन्होंने प्रयाग का नाम परिवर्तित किया और इसका नाम इन्होंने इलाहाबाद रख दिया था। उसके बाद यहाँ पर शाहजहां ने इसका नाम परिवर्तित करके इलाहाबाद किया और अट्ठारह सौ अट्ठावन से 1921 तक प्रयागराज जो है वो यूपी की राजधानी भी रहा। इसके बाद 16 अक्टूबर 2018 के दिन यहाँ पर इसका नाम परिवर्तित करके फिर से इलाहाबाद से प्रयागराज कर दिया गया। तो देखिए यहाँ पे शुरुआती समय में भी इसका नाम प्रयाग था, अकबर ने चेंज किया इलाहाबाद किया, उसके बाद शाहजहां ने इलाहाबाद किया, उसके बाद फिर से नाम परिवर्तित करके प्रयागराज कर दिया गया है। कब चेंज किया गया? 16 अक्टूबर 2018 को। तो ये यहाँ पर प्रयागराज से संबंधित हमने जानकारी देख ली। जौनपुर के बारे में बात करें तो मोहम्मद तुगलक जो उनका नाम जोना खां भी था, उनके नाम पर यहाँ पे जौनपुर का नाम रखा गया है। इससे आप परिचित होंगे। तेरह सौ अट्ठावन में शहर की यहाँ पर स्थापना की गई। इसी तरीके से मिर्जापुर की बात करें तो मिर्जापुर किसी यहाँ पर आ, मुगल सम्राट ने नहीं बसाया था, बल्कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा 1735 में इस शहर को यहाँ पर बसाया गया और वहाँ पर इसको बेसिकली नामकरण इसका किया गया मिर्जापुर। तो मिर्जापुर बेसिकली यहाँ पर एक शासक के बच्चे को कहा जाता है मिर्जा, तो यहाँ पर मिर्जापुर होता है 1735 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा इसे बनाया गया। इसी तरीके से बात करें तो दीनदयाल नगर जो होता है मुगल सराय का नाम परिवर्तित करके दीनदयाल नगर कर दिया गया है और ये जो होता है लाल बहादुर शास्त्री जी का जन्मस्थल यहाँ पर रहा है।
इसके अतिरिक्त बात करें तो जो नाम यहाँ पे परिवर्तित इसका किया गया, जनवरी 2019 में इसका नाम चेंज किया गया। इसके बाद गाजीपुर, गाजीपुर जो है संत सैयद मसूद गाजी के नाम पर यहाँ पर गाजीपुर का नाम पड़ा है। किसके नाम पर? संत सैयद मसूद गाजी के नाम पर आपका नाम क्या पड़ा है? गाजीपुर का नाम पड़ा है। आजमगढ़ का बात करें तो 1665 में इसे यहाँ पर विक्रमजीत के द्वारा स्थापित किया गया, सॉरी विक्रमजीत के बेटे के द्वारा इसे स्थापित किया गया और उनका नाम जो था आजम था, क्योंकि उन्होंने मुस्लिम धर्म, इस्लाम धर्म को वहाँ पर उन्होंने ग्रहण कर लिया था। और आजमगढ़ का नाम विक्रमजीत के बेटे, जो कि एक राजपूत शासक रहे हैं, उनके बेटे जिन्होंने इस्लाम धर्म को स्वीकार किया, तो उनके नाम पर यहाँ पर आजमगढ़ पड़ गया। अकबरपुर की बात यहाँ पर हमने कर ली है। तो इस तरीके से देखें तो हमने ऑल इंडिया सारी चीज़ों के यहाँ पर देख लिया है। तो सारी चीज़ें यहाँ पर यूपी से रिलेटेड जो जानकारी थी आपको इस मैप के थ्रू हमने यहाँ पर देखी, किस तरीके से आपको जो शहर हैं जिनके नाम जिस आधारों पड़े हैं, जो मुगल सम्राट हैं, ब्रिटिश इंडिया कंपनी है, या फिर जिनके नाम परिवर्तित किए हैं, तो तीन क्षेत्रों के नाम आपको परिवर्तित किए हैं। एक आपको अयोध्या, फैजाबाद, प्रयागराज, इलाहाबाद से प्रयागराज कर दिया गया, और तीसरा यहाँ पर मुगल सराय से दीनदयाल उपाध्याय, दीनदयाल नगर कर दिया गया। तो ये तीन नाम यहाँ पर परिवर्तित हुए हैं और इन फ्यूचरिस्टिक बहुत सारे और नामों को परिवर्तित करने की भी बात यहाँ पर लगातार की जाती रही है। तो इसको भी यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। एट द लास्ट एक चीज़ और आज हम यहाँ पर देखेंगे, और वो है कि उत्तर प्रदेश को लेकर एक हेरिटेज आर्क की भी स्थापना की गई है। तो कुछ इतिहास देख रहे हैं, कुछ आपका करंट देख रहे हैं, कुछ पॉलिटिकल चीज़ें भी देख रहे हैं। तो हम हर एक चीज़ को मैप के थ्रू पढ़ सकते हैं। मेरे कहने का ये मतलब है कि हम हर एक चीज़ को अगर मैप के थ्रू यहाँ पर देखें, मैप में उसे बना लें, तो वो ज़्यादा लंबे समय तक याद रहेगा। और मैप को देखिए पढ़ने का एक बहुत अच्छा तरीका ये भी है कि जो भी चीज़ आप मैप में बना रहे हैं, जो भी चीज़ आप पढ़ना चाह रहे हैं, उसको एक मैप में बना लीजिए। मैप में बनाने के बाद उसको आसानी से किसी भी बोर्ड में कहीं भी आप जहां पढ़ रहे हैं अपने रूम में लगा लीजिए। वहां पर जब भी आपका पढ़ने का मन है नहीं है, आप आसपास घूम रहे हैं, टहल रहे हैं, तो भी वहां पर थोड़ी देर खड़े होकर उस मैप को अगर देख लेंगे तो वो जानकारी को एक दो मिनट में रिवीजन करना आसान रहेगा। और ऐसा आप मल्टीपल टाइम कर सकते हैं। और जितनी ज़्यादा बार आप उस मैप को देखेंगे, वो जिन जानकारियों को पढ़ेंगे, तो वो चीज़ें आपको बहुत लंबे समय तक याद रहेंगी और आप उसे भूलेंगे भी नहीं। चलिए अपने वीडियो में एक अंतिम टॉपिक को आज पढ़ के देख लेते हैं। देखिए यूपी में तीन हेरिटेज आर्क की यहाँ पर बनाने की बात की और ये हेरिटेज आर्क जो होता है यहाँ तीन सिटीज को यहाँ पर आपको जोड़ता है, ठीक है। एक है आपका वाराणसी, दूसरा है लखनऊ और तीसरा है आगरा। और इन तीनों ही क्षेत्रों में एक आर्क यहाँ पर आसपास की चीज़ों को यहाँ पर हेरिटेज अर्थात पर्यटन को एक दर्शनीय स्थल के तौर पर इसके आसपास के आगरा के आसपास के क्षेत्रों को यहाँ पर एक आ, आगरा रीजन के अंतर्गत विकसित किया जाएगा, जो कि एक पर्यटन और दर्शनीय स्थल हो सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आगरा रीजन के अंतर्गत जिन जिन क्षेत्रों को विकसित किया जाएगा उनमें क्या क्या यहाँ पर है। तो एक है आपका आगरा फतेहपुर सीकरी, उससे संबंधित किले, दुर्ग और वहां पे जो भी स्थल हैं। इसके अलावा बरसाना जो कि कृष्ण से संबंधित है, बटेश्वर है, चंबल सेंचुरी है आपका, इटावा लायन सफारी है, गोकुल है, नंदगांव है, मथुरा है, वृंदावन है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो कुछ पर आपको उद्यान हैं, कुछ आपको सेंचुरीज हैं, कुछ आपके आ, कह सकते हैं कि पौराणिक कथाओं से संबंधित गांव हैं, नंदगांव जैसे कृष्ण से संबंधित है, और कुछ आपको ऐतिहासिक स्थल भी हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर आगरा रीजन को, इन सारे एरियाज को यहाँ पर एक हेरिटेज आर्क के तौर पर यहाँ पर संरक्षित करके और पर्यटन के लिहाज से इसे विकसित किया जाएगा। तो ये ध्यान रखिएगा, आगरा रीजन के अंतर्गत किसे किसे सम्मिलित किया गया है, कौन कौन से रीजन को विकसित किया जाएगा, तो इनका नाम ध्यान रखना है कौन कौन से हैं। Agra, Fatehpur Sikri, Barsana, Bateshwar, Chambal sanctuary, Etawah, lion safari, Gokul, Nandgaon, Mathura, Vrindavan. इसी तरीके से दूसरा यहां पर है आपका लखनऊ है, ठीक है। लखनऊ रीजन में देखिए क्या क्या चीजें हैं, लखनऊ के अंतर्गत क्या क्या विकसित किया जा रहा है। तो लखनऊ है, बिठूर है, देवा सफारी है, दुधवा है, कतरैना घाट है, कतरनिया घाट है, इसके अलावा नैमिषारण्य है और नवाबगंज बर्ड सेंचुरी है। तो यहाँ पर लखनऊ के आसपास के रीजन में जो आपको दर्शनीय स्थल हैं, सेंचुरीज हैं, आपको इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हैं, ऐतिहासिक स्थल हैं, उनको यहाँ पर विकसित किया जाएगा लखनऊ रीजन के हेरिटेज आर्क के अंतर्गत। उनका संरक्षण करेगा, साफ सफाई का ध्यान रखा जाएगा, लोगों का आवाजाही की सुविधा बढ़ाएगा और पर्यटन को आकर्षित करने के लिए इनका भी विकास किया जाएगा। तो यहाँ पर देखिए तो आपको तीन तीन छह सात स्थलों को लखनऊ रीजन के अंतर्गत विकसित किया जाएगा, Lucknow arc heritage heritage arc के क्षेत्र के अंतर्गत। और तीसरा यहां पर देखें तो आपका वाराणसी रीजन है। वाराणसी रीजन के अंतर्गत बात करें तो वाराणसी है, इसके अलावा सारनाथ, विंध्याचल, सोनभद्र, चुनार, कुशीनगर, कपिलवस्तु और श्रावस्ती। यहां पर इन रीजन को जो कि बौद्ध धर्म से संबंधित हैं, हिंदू धर्म से संबंधित हैं, विंध्याचल पर्वत श्रेणी है भौगोलिक स्तर पे, तो यहां पर इन सारी चीजों को यहां पर विकसित किया जाएगा। किसके अंतर्गत? वाराणसी रीजन के अंतर्गत। तो ये आपको देखा जाए तो यहां पर देखिए आपको आठ क्षेत्र आते हैं जो कि वाराणसी रीजन के अंतर्गत यहां पर विकसित किए जाएंगे। और इस तरीके से आपका यूपी में आपको तीन हेरिटेज आर्क यहां पर विकसित किए जा रहे हैं। कितने? तीन हेरिटेज आर्क यहां पर विकसित किए जाएंगे, आगरा रीजन में, लखनऊ रीजन में और वाराणसी रीजन में। तो यहां पर इसी तरीके से आपको सारी चीज़ों को पढ़ना चाहना चाहिए। ऐसे कई सारे टॉपिक्स हैं ऐसे आपको जिनको हम पढ़ेंगे, सारी मैप के थ्रू पढ़ेंगे और मैप के थ्रू ही चीज़ों को रटने की कोशिश करना है, क्योंकि ये फैक्ट है। फैक्ट का संदर्भ है चीज़ों को आसान बनाना, और आसान बनाने के संदर्भ किताबी ज्ञान से अच्छा उसे थोड़ी सी क्रिएटिव कर सकते हो आप। तो वहाँ पर आप मैपिंग का यूज़ करिए, आप इसको इसके माध्यम से अपनी नॉलेज को भी अच्छा करोगे, माइंड में चीज़ें अच्छे से जाती हैं और याद भी ज़्यादा अच्छे से रहेगा। बाकी पढ़ने के संदर्भ में जैसा मैंने कहा, दीवारों पे वहाँ पे उसे ज़रूर चिपका लीजिए, जिसके कारण कभी भी उठ बैठ रहे हैं, आते जाते आप उन्हें देखिए, एक दो मिनट समय दीजिए, याद करिए, फिर अपना काम करते रहिए, है ना। तो आज के लिए यहाँ पर इतना ही। I hope यहाँ पर आपको चीज़ें अच्छी लगेंगी और यहाँ पर हम अगले वीडियोस में इस तरीके से कई सारी वीडियोस आएंगी जिसमें हम दो दो तीन तीन चार चार टॉपिक्स को लेकर आएंगे। वो ऐतिहासिक, धार्मिक, स्थानीय, पर्यटन, नगर, बहुत कई सारे नॉलेज इसमें आती हैं, उन सब का हम मैप के थ्रू स्टडी करेंगे। अगर आपने मैप के थ्रू हमारे साथ मिलकर स्टडी की तो आपकी यूपी से संबंधित बहुत सारी जो फैक्चुअल नॉलेज हैं जिसको लेकर कई बार आप गलतियाँ कर देते हैं एग्जाम में, वो आपको कभी नहीं होने वाली। तो I hope so आपको ये फ़ायदा करेगा और आप इसे फॉलो अप करेंगे मेरे सुझावों को।
आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ और विषयों के साथ। तब तक इसे अच्छे से स्टडी करिए। Thank you so much and good luck.